पहले आईफोन को बनने में लगे थे 2.5 इयर्स और उसके कंपैरिजन में जो लेटेस्ट Apple Vision Pro आया ना, उसे बनने में लगे पांच साल से ज्यादा। यानी कि टिम कुक ने कहा है यहां पर एक नया एरा होगा कंप्यूटिंग के लिए, यानी कि एक ऐसा डिवाइस जहां पे लैपटॉप कंप्यूटर्स को आप रख के यूज करते थे, मोबाइल फोन को अपनी पॉकेट में कैरी करते थे, हाथ से यूज करते थे। लेकिन Apple के हिसाब से जो फ्यूचर होगा वो होगा एक ऐसे डिवाइस का जिसे आप यहां पे पहन सकते हैं, और यही चीज है Apple Vision Pro, यानी कि एक ऐसा हेडसेट जिसको पहन के आप एक वर्चुअल एनवायरनमेंट में जा सकते हैं। लेकिन वही एक सवाल आता है, आखिर वर्चुअल रियलिटी हेडसेट तो पहले से थे, मतलब कि एक जमाने में आपको याद है कि मोबाइल फोन आगे लगा के वीआर पहन के आप उसे एंजॉय कर सकते थे, या फिर ऑक्यूलस जैसे मेटा जैसे भी हेडसेट्स मार्केट में अवेलेबल है, ये और उनमें क्या फर्क है? देखो यहाँ पे Apple एक तीर से दो निशाने लगाने की कोशिश कर रहा है। Apple यहाँ पे एआर और वीआर दोनों को मिक्स करके एक ही हेडसेट के अंदर देने की कोशिश कर रहा है। अगर मैं Apple Vision Pro के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको दो अलग-अलग स्क्रीन और दोनों स्क्रीन का जो कंबाइंड रिजोल्यूशन है वो है 23 मिलियन पिक्सल्स का। ये इंडिविजुअल जो 4K displays आते हैं ना उससे भी ज्यादा है। इसके साथ ही इस डिवाइस के अंदर सामने की तरफ भी एक डिस्प्ले देखने को मिलता है। ये दिखाने की कोशिश करी गई है कि आप किसी वर्चुअल एनवायरनमेंट में है लेकिन फिर भी आप अपनी जो प्रेजेंट एनवायरनमेंट होती है उसमें कनेक्टेड है, और इसके लिए उन्होंने मल्टीपल कैमरास लगाए। अगर मैं सिर्फ हेडसेट की बात करूं ना तो हेडसेट में आगे की तरफ मल्टीपल कैमरास हैं, स्पेशल सेंसर्स भी देखने को मिलते हैं। यहां तक कि हेडसेट के अंदर की तरफ भी इन्होंने कैमरास और स्पेशल सेंसर्स को इंप्लीमेंट किया है, आपकी आंखों को ट्रैक किया जा सके। तो मतलब यहां पर यही है कि अगर आप Apple Vision Pro को यहां पर पहनेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि बाहर के वर्ल्ड को भी आप देख पाएंगे, प्लस उसके अंदर आप जो काम होता है वो भी यहां पे कर पाएंगे। लेकिन सामने वाले को अगर आपको देखना है तो वो आपकी आईज को भी यहां पर देख पाएगा। यानी कि मान लीजिए आप किसी वर्चुअल वर्ल्ड में सामने से कोई आता है अप्रोच करने के लिए तो हेडसेट को ऑटोमेटिकली बात पता चल जाएगी और वो आपको इनेबल कर देगा, ताकि आप बिना हेडसेट को उतारे सामने वाले से आसान तरीके से बात कर सके और आपको भी वो वहां पे दिखाई दे सके। अब बात करते हैं जो Apple का जो Vision Pro है ये चलता है visionOS के ऊपर, यानी कि स्पेशल ओएस यहाँ पे Apple ने बनाया है जिसके अंदर आपको चारों तरफ एक वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट की जा सकती है। यहाँ पे आप इंटरेक्ट कर सकते हैं, आईफोन की एप्स, मैक की एप्स, आईपैड की एप्स को यूज कर सकते हैं। यहां तक कि अगर आपको आराम से बैठ के बड़ी स्क्रीन पर यानी कि थिएटर वाला मजा घर में या कहीं पर भी लेना है ना, वो आप यहां पे ले सकते हैं। या फिर अगर आप कोई मैच देखने जा रहे हैं स्पोर्ट्स में तो उस मैच के अंदर आप पूरा एनवायरनमेंट देख सकते हैं कहां पे क्या हो रहा है चारों तरफ से। यहां तक कि जो काम हम रियल वर्ल्ड में जाके करते थे वो काम हम यहां पे कर सकते हैं। अब ये ऐसे कैसे कर पा रहे हैं, मतलब कि कहा गया कि ये फेस टाइम की कॉल कर पाएगा, यानी कि इसका यूज करके वीडियो कॉल कर पाओगे। लेकिन इसको पहन के वीडियो कॉल कैसे पॉसिबल है? वेल, इसका सॉल्यूशन भी इन्होंने बताया कि यहाँ पे हेडसेट को सामने की तरफ रखना है, ये आपका फेस वगैरह सबको स्कैन करेगी और उसके बाद एक डिजिटल अवतार बना देगी जो आपके जैसा दिखेगा और उसको पहन के आप सामने वाले की तरफ आसान तरीके से बात कर सकते हैं। ये एक चीज उन्होंने यहां पर बताई है।
और देखने सुनने में चीज बहुत ही ज्यादा फ्यूचरिस्टिक लगती है। इसके साथ ही यहाँ पर अगर आपको गेम खेलना है वो चीज यहाँ पे आप कर सकते हैं। अगर आप लोग को इसे कंट्रोल करना है तो आप इसे कंट्रोल कैसे कर पाएंगे? बेसिकली Apple ने तीन चीजों के बारे में बताया कि यहाँ पे आप बात करके जैसे सीरीज इंटरेक्ट करते हैं वैसे इंटरेक्ट करके आप यहाँ पे इसे बात कर सकते हैं। इसके साथ ही दो एडवांस लेवल चीजों के बारे में बताया कि आपकी आईज को ट्रैक करेगा और उससे एनालाइज करेगा कि आप किस चीज पे फोकस करना चाहते हैं, वो चीज को आपको आगे दिखाए। इसके साथ ही ये हैंड जेस्चर को भी ट्रैक करेगा। आगे ऑब्वियसली सेंसर है और वो सेंसर भी इस तरीके से डिजाइन कर रहा है Apple ने, जिससे ये पता लगे कि आप वर्चुअल वर्ल्ड में क्या क्लिक कर रहे हैं। मतलब कि आपने आगे हाथ किया, आगे कोई आई करने या फिर हाथ के जेस्चर्स कर रहे हैं, जिससे आप पूरे यूआई के अंदर मूव कर सकते हैं। और इसे इस तरीके से डिजाइन किया ताकि आप गलती से हाथ का कोई इशारा कर दे उसे डिटेक्ट ना कर ले। इन सब चीजों का ख्याल रखा है एआई का इन्होंने यूज करके। इसके साथ ही सिक्योरिटी पर्पस के लिए भी इन्होंने यहाँ पे ऑप्टिक आईडी को डाला है, जिससे आपकी आंखों को स्कैन करेगा, ताकि ऐसा नहीं हो कि आपका हेडसेट किसी और ने पहन लिया और उसने आपकी सारी पर्सनल इंफॉर्मेशन देख ली, ऐसा भी नहीं होने वाला। यहाँ पे मेमोरीज या कोई भी चीज को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि अगर आपको आज के समय कुछ रिकॉर्ड करना होता है ना, ऐसे मोबाइल को आगे रख के आप रिकॉर्ड करते हैं ना, इसके अंदर क्या होगा, इसे आप बस पहन के आप चारों तरफ घूम सकते हैं, उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं मेमोरीज को, वो भी थ्री डी स्पेस के अंदर, और उसको पहन के एक वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर उसके अंदर देख सकते हैं। बेसिकली ये चीज बिल्कुल वैसे ही काम करती है जैसे आपका किसी भी हॉलीवुड फिल्म के अंदर देखा होगा कि एक हेडसेट पहन के आप किसी अलग दुनिया में चले गए या फिर कोई सामने से चीज आगे जो एग्जिस्ट नहीं करती है। ये बिल्कुल उसी फ्यूचरिस्टिक कंसेप्ट को इंप्लीमेंट करने की इन्होंने यहाँ पर कोशिश करी है। इसके साथ ही अभी प्रोसेसर किस पे चलता है, ये M2 चिप जो Apple के मैकबुक के अंदर आती है उसका यूज करके चलता है, और जो ग्राफिक्स आपकी स्क्रीन के ऊपर आएंगे वो यहाँ पे रेंडर करेगी Apple की एक नई R1 चिप। लेकिन इसको प्रोडक्ट को इस तरीके से बनाया गया ताकि पतला भी रहे, स्लिम रहे, लाइट वेट रहे और लोगों को पहनने में ज्यादा दिक्कत नहीं हो। क्योंकि अभी वर्चुअल रियलिटी हेडसेट के साथ दिक्कत यह है कि उसके अंदर हार्डवेयर बहुत ज्यादा होता है, जिस कारण से उसका वेट इंक्रीज हो जाता है। यहाँ पे उन्होंने एक एडिशनल बैटरी पैक को भी बनाया जो कि आपका मैग्नेटिकली अटैच हो जाएगा हेडसेट के साथ, जिसका यूज करके आपको एक्स्ट्रा टू आवर्स का टाइम देखने को मिलेगा। बेसिकली बात की जाए तो ज्यादातर डेमोस के अंदर एक वायर यहाँ पर निकली हुई थी जिससे लंबे समय तक इसे यूज किया जा सके। और यहाँ पर एक और सवाल आता है कि मान लीजिए आपने चश्मे पहने हुए हैं तो आप इसके अंदर यूज कैसे कर पाएंगे? जीज के स्पेशल लेंसेज जो आपकी आई साइट के हिसाब से, यानी कि आंखों की जो पावर है उस हिसाब से होंगे, और वो इस हेडसेट के अंदर लग जाएंगे ताकि आपको कोई चश्मा अलग से पहनने की जरूरत नहीं पड़े, आप नॉर्मली उस एनवायरनमेंट में यहाँ पे यूज कर लें। Vision OS उन्होंने बनाया, ये इसी तरीके से बनाया गया जैसे Apple के दूसरे ओएस होते हैं, जैसे आईपैड ओएस, iOS या मैक ओएस होता है, इसी का एक एक्सटेंडेड वर्जन के रूप में इस चीज को यहाँ पे बनाया गया। और यह भी बताया गया कि यहाँ पे इसका खुद का ऐप स्टोर होगा जिसके अंदर ऐप्स को डाउनलोड कर पाएंगे। और डिज्नी ने भी यहाँ पे कंफर्म कर दिया कि यहाँ पे हम ऑलरेडी जो ऐप्स है वो उसके ऊपर काम कर रही है और ढेर सारा कंटेंट प्लस ऐप्स ये लोग एक्सक्लूसिवली बना रहे हैं इस हेडसेट के लिए। यानी कि Vision Pro जब मार्केट में आएगा तो इसके हिसाब से ऑलरेडी ढेर सारा कंटेंट मार्केट में अवेलेबल होगा। लेकिन अब बात आती है कि सारी चीजें फ्यूचर की है, करंट स्टेट में बात करें तो क्या सच में ये चीज काम कर पाएगी? देखो सबसे पहले बात करते हैं इसकी कीमत क्या होगी। इसकी कीमत अभी सिर्फ यूएसए की बताई चुकी है थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर, और अर्ली नेक्स्ट ईयर यानी कि टू थाउजेंड में ये चीज मार्केट में आएगी। यानी कि Apple का ये जो प्रोडक्ट है अभी मार्केट के लिए तैयार नहीं है, मास प्रोडक्शन नहीं शुरू हुआ इसका। अगर शुरू हो गया होता तो Apple इसको यहां दिखा देती। इसके साथ दूसरी चीज मैंने यहां पे नोटिस करी कि पूरे Apple की स्ट्रीम मैंने देखी, उसके अंदर एक भी इसका कोई डेमो दिखाई नहीं है। आमतौर पे क्या रहता है कि नया आईफोन होता है तो कम से कम हाथ में पकड़ के कुछ डेमो दिखाते हैं, प्री रिकॉर्डेड वीडियोस नहीं दिखाते। इस टाइप का एक भी डेमो यहाँ पे नहीं दिखाया गया। यहां तक कि जिस मीडिया को इन्होंने इनवाइट किया था यूएसए के अंदर, उनमें से भी सिर्फ इन लोगों को हेडसेट की फोटोग्राफ लेने की इजाजत थी, उसको टच करके उसको यूज करने की परमिशन यहाँ पर नहीं दी थी। और ये बिल्कुल याद दिलाता है Apple के एयर पावर की, जो उन्होंने यहाँ पे काफी समय पहले लॉन्च किया था, बाद में उस चीज को ऑफिशियली डिसकंटिन्यू कर दिया क्योंकि उस चीज को वो बना नहीं पाए। लेकिन ये एक काफी ज्यादा एम्बिशियस प्रोजेक्ट है जो टिम कुक की लेगेसी को यहाँ पर डिफाइन करेगा। इसके साथ ही ये भी पता चला कि शुरुआत में ऑर्डर बेसिस पे Apple इसे बनाएगी और लोगों से फीडबैक इसका लेगी कि एग्जैक्टली में डिवाइस यहाँ पर कैसा है और किस तरीके से काम कर रहा है, ऐप्स बनाएगी ताकि पूरा इकोसिस्टम बिल्ड किया जा सके। क्योंकि ये इतनी ज्यादा फ्यूचर की चीज है ना कि इसके बारे में अभी भी Apple को डाउट है कि चलेगी कि नहीं चलेगी, इसलिए सिलेक्टेड मार्केट में लोग ट्राई करना चाहते हैं। देखो पास्ट में इस टाइप की चीजें गूगल ने भी ट्राई करी है। दस साल पहले गूगल का गूगल ग्लास आया था, लेकिन वो चीज मार्केट में नहीं चली। अब यही चीज Apple अपने प्रोडक्ट के अंदर लेकर आया और Apple ये चाहता है, जैसे उसने म्यूजिक इंडस्ट्री को आईपॉड से रिवोल्यूशनाइज किया था, मोबाइल फोन की इंडस्ट्री को आईफोन से रिवोल्यूशनाइज करके स्मार्टफोन पे ले गए थे, अब वो करना चाहते हैं स्पेशल कंप्यूटिंग, यानी कि एक ऐसा डिवाइस बना के जिसे लोग पहन सके और वो सारे काम कर सके जिसके लिए आमतौर पे लोगों को कई बार लैपटॉप चाहिए, मोबाइल फोन चाहिए, वो सारी चीजें कम से कम यूज करें। अब इस डिवाइस का यहाँ पे लोग यूज करें। लेकिन Apple पहली ऐसी कंपनी नहीं है जो ये सब कर रही है। इससे पहले वीआर हेडसेट भी थे, माइक्रोसॉफ्ट ने अपना एआर ग्लास होलोलेंस भी बनाया था, एक एक्स रियल नाम की कंपनी जिसे पहले एनरियल कहा जाता था उसका भी एक एआर ग्लास आता है। और देखा जाए तो चीजें एग्जिस्ट पहले से हमेशा से करती थी। मेटा ने भी पूरा मेटावर्स ये सारी चीजें करी। लेकिन एक सवाल आता है कौन सी प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं, यानी कि इसको लेने की लोगों को क्या जरूरत पड़ गई। देखो आमतौर पे वीआर और एआर इंडस्ट्री जिंदा है, लेकिन एआर और वीआर का जो यूज मैंने ऑब्जर्व किया वो किया है कॉर्पोरेट्स में, एंटरप्राइज में, डिजाइनिंग में, कंज्यूमर लेवल से ज्यादा बाहर जो बिजनेस साइड होता है ना वहां पे, मतलब कि व्हीकल डिजाइनिंग में, कार डिजाइनिंग करने के लिए ये लोग वीआर हेडसेट को पहनते हैं कोई भी व्हीकल बनाने से पहले। ऐसे ही होलोलेंस को भी यूज किया जाता है अलग-अलग इंडस्ट्रीज के अंदर। यानी कि माइक्रोसॉफ्ट भी वो प्रोडक्ट बनाती है इस टाइप का, लेकिन वो यहाँ पे ऑर्डर बेसिस पे जिस कंपनी को जरूरत है उसके लिए बनाती है। कंज्यूमर लेवल पे ये चीज इतनी सक्सेसफुल नहीं हो पाई थी। अब देखना कि Apple ये चीज कर पाता है कि नहीं कर पाता। और देखो इसकी कीमत भी काफी ज्यादा है। देखो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर का एक प्रोडक्ट है यहाँ पे। अगर ये इंडिया में इस प्रोडक्ट को अगर Apple आती है तो आमतौर पे Apple के लिए वन डॉलर होता है हंड्रेड रुपीज, इसलिए हजार डॉलर का आईफोन इंडिया में वन लाख का बिकता है। अब साढ़े तीन हजार डॉलर का है तो इंडिया में साढ़े तीन लाख का हो सकता है। हो सकता है इस प्रोडक्ट को इस प्राइस रेंज में इंडिया में लेकर ही नहीं आए।
अभी वो प्रोडक्ट बनाएंगे, इसे स्टेबलाइज करेंगे, मार्केट में रिसेप्शन देखेंगे, अगर मार्केट में सारी चीजें सही निकली तो उसका लाइटर और सस्ते वर्जन को भी निकालेंगे। मतलब अभी तो Vision Pro निकाला है, हो सकता है Vision Pro ऐसी या विजन ऐसी एक इसका अफोर्डेबल वर्जन निकाले जो एक से डेढ़ लाख रुपए के अंदर हो, और वो प्रोडक्ट अगर मार्केट में है तो हो सकता है लोग उसे लेना पसंद करें। ऊपर से देखना है कि क्या लोग हमेशा ऐसा प्रोडक्ट हमेशा पहन के यहाँ पे घूमते रहेंगे, ये भी एक ऐसा सवाल है जिसका हमें आंसर नहीं पता। और अगर ये प्रोडक्ट ज्यादा ही इमर्सिव हो गया और उसे पहन के लोग घूमने लगे, ड्राइविंग करने लगे, फिर तो और दिक्कत भी हो सकती है। ऐसी काफी सारी चीजों को यहाँ पे सॉल्व करना जरूरी है। इसके साथ ही इतनी बड़ी स्क्रीन को अगर आप आंखों के पास ला रहे हो तो उसका आई साइट, आंखों के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो देखा है तो हम काफी ज्यादा रिलीज स्टेज के अंदर काफी सारे सवाल हैं, और देखना है क्या जो फ्यूचर होता है वो हमारे फेस पर है कि नहीं है। मतलब कि एक तरफ Apple जैसी कंपनी कहती है कि हम कंप्यूटर को आपकी आंखों के सामने आप तक पहुंचा देंगे, आप उसे पहनकर चलोगे। Apple एक वो कंपनी है, ऐसी कंपैरिजन में एक ह्यूमन कंपनी जो उल्टा कहती है फ्यूचर होगा वो आपके फेस के ऊपर नहीं होगा। यानी कि सिंपल सी बात है कि मार्केट में दो एंड चल रहे हैं कि एक कहता है ये होगा, एक कहता है वो होगा। फ्यूचर पता नहीं क्या होगा, क्योंकि Apple का one of the most hype product था, सालों से हम इसका इंतजार कर रहे थे। अब ये नेक्स्ट लेवल का आईफोन रेवोल्यूशन ला पाएगा कि नहीं ला पाएगा, ये तो यार आने वाला वक्त ही बताएगा। बाकी आप लोग अपना जो ओपिनियन नीचे कमेंट बताना ना भूलना। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.